नमस्कार एस्पिरेंट, ये समय काल है 1869 से 1884 तक। ये समय काल तो केवल 15 वर्ष का है, लेकिन इस 15 वर्षों में भारत का राष्ट्रीयवाद एक नए संस्करण में आया। राष्ट्रीयवाद व्यक्त करने का तरीका भी बदल गया। पहली बार भारतवर्ष में ऐसा हुआ था कि भारत के सरजमी पर एक वॉइस रॉय की हत्या हुई थी, LOrd Mayo. लॉर्ड लिटन की भेदभाव की नीति ने अब भारत के अंदर एक नया राष्ट्रवाद की ऊर्जा भरी। सारे वर्गों में, चाहे वो सामाजिक, आर्थिक हो, ये सारे वर्ग अब, चाहे वो कुलीन वर्ग हो, मध्य या सबसे निचला वर्ग। lord ripon भारत में उदारवादी नीति तो लेकर आए और कुछ दिन तक भारत शांत भी रहा, लेकिन कहीं ना कहीं अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ जो चिंगारी जल चुकी थी, lord ripon बहुत दिन तक उस आग को बुझा ना सके। शुरुआत करते हैं LOrd Mayo की, जो वॉइस रॉय के रूप में हमारे देश में आए 1869 से लेकर 1872 तक। इन्हें भारत का सबसे बड़ा घुमक्कड़ वॉइस रॉय के नाम से जाना जाता था। ये घोड़े के पीठ पर बैठकर मीलों दिनों तक सफर कर सकते थे। इन्हें के कार्यकाल में पहली बार 1870 के दशक में फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन यानी वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति की शुरुआत की गई। यानी अब पैसा केवल केंद्र के पास नहीं, राज्य सरकारों के पास भी होगा और वो अपने हिसाब से इसे खर्च कर सकते हैं। इसके बाद इन्होंने एक कृषि विभाग की स्थापना की 1872 में, यानी कृषि विभाग को सुधारने के लिए एक प्रणाली यानी स्ट्रक्चर बनाई गई। इसके साथ ही भारत में पहली बार स्वप्रथम एक जनगणना करवाई गई, यानी कि सेंसस, आबादी का गिनना, उनको जानने का यह कार्यक्रम LOrd Mayo ने पहली बार कराया और बहुत सारे एग्जामों में यह पूछा जाता है। इसके बाद एक ऐसी घटना घटी जो आज तक ब्रिटिश साम्राज्य में कभी भी नहीं हुई थी। 8 फरवरी 1872 एक अफगान पठान कैदी जो कि पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार के आइलैंड पर कैदी के रूप में था, उसने LOrd Mayo की चाकू मारकर हत्या कर दी। कहीं ना कहीं शेर अली अफरीदी वाहवी मूवमेंट से, विद्रोह से जुड़े हुए थे। अब बात करते हैं 1869 में स्टैटिस्टिकल सर्वे ऑफ इंडिया का गठन किया गया, यानी भारतीय सांख्यिकी बोर्ड का गठन हुआ।
इसकी चेयरमैन का स्वरूप दिया गया विलियम विल्सन हंटर को। विलियम विल्सन हंटर ने इस स्टैटिस्टिकल सर्वे ऑफ इंडिया का चेयरमैनशिप संभाला। इसमें यह समझा गया कि भारत के सामाजिक, आर्थिक और जनसंख्या का क्या दृष्टिकोण है। इतना भव्य सर्वे इतिहास में सिर्फ एक बार हुआ था, जब जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के दरबार में ऐने अकबरी के अंदर इसका विवरण पाया जाता है। इसके साथ ही इन्हीं के कार्यकाल में दो कॉलेज बनवाए गए, एक गुजरात काठियावाड़ में राज कॉलेज 1868 और दूसरा राजस्थान में अजमेर मेयो कॉलेज 1875 में बनाया गया। लेकिन इन कॉलेजों में केवल राजघराने के बच्चे ही पढ़ सकते थे, यानी कि प्रिंस एंड प्रिंसेस के लिए ये दोनों कॉलेज बनवाए गए थे। इन्हीं के समय काल में स्विस कैनाल यानी स्वेज नहर की स्थापना हुई, जिसका समय काल है 17 नवंबर 1869। पहले अगर अंग्रेजों को इंग्लैंड से भारत आना पड़ता था तो उन्हें पूरा घूम कर आना पड़ता था। अब स्वेज नहर बन जाने से उनका सफर 7000 किलोमीटर से कम हो गया था। आइए इसे नक्शे के द्वारा समझते हैं। अगर हम देखें तो स्विस कैनाल मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को जोड़ने वाला एक कैनाल बन गया था। और अगर हम नक्शे में देखें तो पहले अंग्रेज ये पूरा रास्ता अफ्रीका का एक पूरा परिक्रमा करते केप ऑफ गुड होप से फिर भारत पहुंचते थे, और स्विस कैनाल के बन जाने से ये रास्ता उनके लिए लगभग 4500 माइल छोटा यानी 7000 किलोमीटर लमसम छोटा पड़ गया था। यानी अब ये इंग्लैंड से भारत की दूरी बहुत जल्दी और कम समय पर तय कर सकते थे। इन्हीं के समय दो विद्रोह, एक कुक्का विद्रोह और दूसरा वावी विद्रोह काफी सक्रिय हो गया। यूं तो कुक्का और वावी विद्रोह 19वीं शताब्दी के मध्य से ही काफी तीव्र पर थे, लेकिन इनका ज्यादा सक्रिय LOrd Mayo के कार्यकाल में देखा गया। कुक्का विद्रोह की जो सबसे मेजबानी कर रहे थे वो थे श्री सतगुरु राम सिंह जी, और वावी विद्रोह की जो मेजबानी कर रहे थे वो थे सैयद अहमद बरेवाली। इनके कार्यकाल में यह भी कहा जाता है कि LOrd Mayo एक बहुत अच्छे अर्थशास्त्री भी थे, क्योंकि उन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य के बजट घाटे को कम कर दिया था। वो ऐसे क्योंकि उन्होंने आयकर को एक प्रतिशत से बढ़ाकर ढाई प्रतिशत कर दिया। इसके अलावा उन्होंने नमक के ऊपर भी कर लगाया। बंबई और मद्रास में नमक कर लगाए गए और आगे चलकर ये और भी प्रेसिडेंसियों पर नमक कर की वृद्धि की गई। इसके साथ ही ब्रिटिश साम्राज्य के व्यापार को बढ़ाने के लिए और ज्यादा कर इकट्ठा करने के लिए इन्होंने स्टेट लेवल पे भी इंडियन रेलवेज को इंट्रोड्यूस कर दिया। इसके साथ ही इन्होंने एक कानून भी लाया जिसको 1872 में लाया गया, जिसे हम इंडियन एविडेंस एक्ट कहते हैं, यानी भारतीय साक्ष्य अधिनियम। पहले एविडेंस जाति और धर्म के हिसाब से बटी हुई थी, अब सारे भारतीयों के लिए एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनाया गया, एक कॉमन एविडेंस बनाया गया और आज भी हमारे कानून की प्रणाली में इंडियन एविडेंस एक्ट विद्यमान है। इसके साथ ही इन्होंने जेल सुधार का काम किया। शायद इसी जेल सुधार के काम के लिए जब LOrd Mayo अंडमान पोर्ट ब्लेयर कह रहे थे, उसी वक्त उनकी वहां पर हत्या कर दी गई। अगले गवर्नर जनरल आए लॉर्ड लिटन, जिनका समय काल रहा 1876 से लेकर 1880 तक। लॉर्ड लिटन को भारत में भेजा गया था वहां के कंजर्वेटिव पार्टी से बने प्रधानमंत्री बेंजामिन डिजरायली ने। बेंजामिन डिजरायली ने लॉर्ड लिटन को दो कार्य सौंपे थे, एक अफगानिस्तान पे ब्रिटिश साम्राज्य को स्थापित करना और दूसरा भारत को और ज्यादा ब्रिटिश व्यापार के लिए लाभदायक बनाना। लॉर्ड लिटन का यही दो मार्गदर्शन बना जिसके लिए वो भारत आए। हम उनके कार्यकाल को देखें तो 1876 में सबसे पहला आया राज उपाधि अधिनियम। उसके बाद भारत में एक भयंकर अकाल पड़ा जिसका समय काल था 1876 से लेकर 1878। कहा जाता है कि ऐसा अकाल इतिहास में तब देखा गया था जब मगध में अशोक का साम्राज्य था और वहां 12 साल का घमासान अकाल था और बहुत सारे लोग मारे गए। 1877 में जहां एक तरफ भारत में अकाल पड़ा हुआ था, वहीं पर लॉर्ड लिटन ने दिल्ली दरबार का समारोह आयोजन किया। 1877 में ही स्वतंत्र व्यापार की नीति लाई गई और जितने भी कर जो अंग्रेज व्यापारियों पर भारत में लगाए जाते थे उन्हें बंद करने की बात की गई और सबसे महत्वपूर्ण कपास शुल्क यानी कॉटन टैक्स को भी अंग्रेजों के लिए भारत में माफ कर दिया गया। 1878 में अब भारत के कलम को भी गुलाम बना दिया गया, यानी भारतीय भाषा समाचार पत्र अधिनियम यानी वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया। इस अधिनियम की माने तो अब भारतीय कलम को अंग्रेजों से आजादी चाहिए होगी कुछ विचार को व्यक्त करने के लिए, उनके बिना, उनके आदेश के बिना अब कोई भी पत्रकार अपने बातों को व्यक्त नहीं कर सकता।
1878 में शस्त्र अधिनियम यानी आर्म्स एक्ट बनाया गया। उसके बाद इनके ही कार्यकाल में 1878 से 1880 तक दूसरा अफगान युद्ध हुआ और शायद यही वो अफगान युद्ध था जिसने आगे चलकर लॉर्ड लिटन की कार्यकाल को भारत में समाप्त कर दिया। और 1879 में वैधानिक लोक सेवा बनाया गया, जो शायद भारत के कुलीन वर्ग को लुभाने के लिए बनाया गया था। अगर हम लॉर्ड लिटन के कार्यकाल को देखें तो इन्होंने राष्ट्रवाद की नीति को मजबूत करने में मदद किया। वो ऐसे कि इनके भेदभाव वाले नीति, इनके रंग भेद वाले नीति, इन सारे नीतियों में भारत के हर वर्ग के अंदर ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ एक राष्ट्रवाद की नीति भरना शुरू करते हैं। शुरुआत होती है इसकी दिल्ली दरबार, जो होता है 1 जनवरी 1877। इसी दरबार में यह घोषणा की जाती है कि अब जो महारानी क्वीन विक्टोरिया है, अब वो कैसरे हिंद है। कैसर जो शब्द है वो एक पर्शियन शब्द है, यानी आप कह सकते हो कि अब भारत का सर्वोच्च महामहिम महारानी विक्टोरिया होंगी। यहां पर लाखों रुपए खर्च किए जाते हैं इस दरबार को लगाने में, और हमारे देश से बहुत सारे रजवाड़े भी इस दरबार में लाखों रुपए खर्च करते हैं। एक तरफ तो भारत में बहुत अकाल पड़ा है और एक तरफ दिल्ली दरबार में इतना बड़ा पैसा खर्च होता है, कहीं ना कहीं एक वर्ग के अंदर अब ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ नफरत और राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न हो रही थी। कैसर हिंद, एक बार महात्मा गांधी को भी साउथ अफ्रीका में कैसर हिंद का खिताब दिया गया था। 1876-78 में भारत में एक भयंकर अकाल पड़ा। 25 लाख से ज्यादा लोग मारे गए, बहुत सारे गाय और मवेशी भी मारे गए। एक तरफ भारत दहक रहा था अकाल की लपटों से और दूसरी तरफ लॉर्ड लिटन महारानी क्वीन विक्टोरिया के शानो शौकत में दरबार लगा रहे थे। यह अकाल इतना भयानक था कि यह शुरू तो दक्षिण भारत से हुआ, लेकिन धीरे-धीरे इसने पूरे भारत को अपने चपेटों में ले लिया। शुरुआत करते हैं मद्रास, मैसूर, हैदराबाद, बंबई और आगे चलकर यह पंजाब तक जाता है। इसी के लिए फिर आगे चलकर लॉर्ड लिटन एक अकाल आयोग भी बनाते हैं जिसकी मेजबानी करते हैं रिचर्ड स्ट्रेची, और ये आयोग बनता है 1878 में। याद रखिएगा, ये आयोग का गठन किया जाता है लॉर्ड लिटन द्वारा, लेकिन रिचर्ड स्ट्रेची का आयोग अपने रिकमेंडेशंस को, अपने कोड को लाता है lord ripon के काल में, जिसका समय होगा 1880।
अब बात करते हैं 1877 स्वतंत्र व्यापार की नीति। उस जमाने में उद्योग क्रांति ब्रिटिश साम्राज्य के ऊपर इतना मेहरबान हुआ कि पूरे विश्व की मेजबानी करने लगा था ब्रिटिश ब्रितानिया औद्योगिक क्रांति में। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पे वो पूरे विश्व पे टॉप पर था। कहीं ना कहीं कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार जो उस वक्त लंदन में बनी थी, उसके ऊपर इंग्लैंड व्यापारियों का बहुत ज्यादा दबाव बन रहा था कि अब उन्हें भारत में व्यापार करने के लिए आयात और निर्यात कर से मुक्त कर दिया जाए, उनके ऊपर कोई भी कर भारत में ना लगाया जाए। शायद इसी दृष्टिकोण से लॉर्ड लिटन को हुक्म मिली होगी और उन्होंने अपने नेता की बात मानी और भारत में स्वतंत्र व्यापार की नीति ला दी। इससे इंग्लैंड के उद्योग और व्यापार को बहुत लाभ पहुंचा, लेकिन बहुत बड़ा तबका जो भारतीय व्यापार से जुड़ा था, अर्थशास्त्र से जुड़ा था, वो अब लॉर्ड लिटन के खिलाफ खड़ा था और कहीं ना कहीं अब इस खंड में भी एक राष्ट्रवाद की भावना जाग रही थी। अब बात करते हैं कि अब अंकुश लगाया गया भारत के इंटेलेक्चुअल क्राउड पर, पढ़े लिखे तबके पर। एक भारत का बहुत बड़ा हिस्सा अब चेतना से जाग रहा था। वो अपने लेखनी से लोगों को ब्रिटिश साम्राज्य के हकीकत के बारे बता रहा था। अगर हम बात करें तो सबसे पहला नाम आता है अमृत बाजार पत्रिका। अमृता बाजार पत्रिका के जो एडिटर थे वो थे शिशिर कुमार घोष। ये बंगाली में भी आता था पत्रिका और यही पत्रिका अंग्रेजी में भी आती थी। ये स्थानीय भाषाओं का इस्तेमाल करके लोकल लैंग्वेजेस में लोगों को अवगत कराते थे कि ब्रिटिश साम्राज्य किस प्रकार से उनका आर्थिक और सामाजिक शोषण करती है। और ये पेपर स्थानीय लोगों के बीच में बटा करते थे, लोग उनको पढ़ा करते थे और उनके बीच में एक चेतना जगती थी। इस चेतना ने लोगों के बीच में वाद विवाद करना शुरू कर दिया। लोग आपस में चर्चा करना शुरू कर दिए कि किस तरीके से ब्रिटिश साम्राज्य उनका सामाजिक और आर्थिक शोषण करती है। अब ब्रिटानिया को यह डर हो गया कि कहीं ना कहीं ये जो सोच लोगों के अंदर पैदा हो रही है वो ये सोच उनके खिलाफ खड़ी हो जाएगी। इसीलिए उन्होंने निर्णय लिया कि स्थानीय भाषाओं में छपने वाले सारे समाचार पत्रों पर वो अंकुश लगा देगी, उनके ऊपर रोक लगा देगी। और इस अधिनियम के सूची को देखें तो आदेश का उल्लंघन करने वाले के जो प्रेस मशीन है उसी को जब्त कर लिया जाएगा, यानी जो छाप खाने हैं उन्हें ही जब्त कर लिया जाएगा। इसके अलावा दंडनायक को यह भी हक दे दिया गया कि वो जब चाहे स्थानीय भाषाओं के समाचार पत्रों के ऊपर बाध्यकारी आदेश दे सकता था। और यही नहीं, अगर यह आदेश जारी हो जाता है तो स्थानीय भाषाओं के समाचार पत्र के जो एडिटर हैं वो किसी भी न्यायालय में इसका अपील नहीं की जा सकती।
ये सारे चीजों ने भारत में एक आजादी की लहर फूंक दी और इसी समाचार पत्र अधिनियम को उत्प्रेरक कहा जाता है कि उसने सबके अंदर एक आजादी की आंदोलन को भर दिया। और सबसे ज्यादा मुखर आलोचक बने 1876 में स्थापित हुए इंडियन एसोसिएशन। इंडियन एसोसिएशन का जन्मदाता जिन्होंने इसको लाया उनका नाम था आनंद मोहन बोस और सर सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इन दोनों ने इंडियन एसोसिएशन को लाया यही था क्योंकि कलम से हम अपने देश को बताएंगे कि अंग्रेज हमारे देश में क्या करते हैं, लोगों के बीच में चेतना जगाएंगे। और इनका जो मूल सिद्धांत था, इस समाचार पत्र अधिनियम से इनके मूल सिद्धांत को ही चोट पहुंची थी, इसलिए इंडियन एसोसिएशन ने सबसे ज्यादा इसकी आलोचना की। उसके बाद आया 1878 शस्त्र अधिनियम। धीरे धीरे कर कर केवल हमारे सोच को नहीं, हमारे हथियारों को भी अंग्रेजों ने अपने हक के अंदर लेना शुरू किया। अगर इस अधिनियम की माने तो अगर किसी भी भारतीय को अगर शस्त्र धारण करना हुआ तो उसे लाइसेंस लेना अनिवार्य था। अगर बिना लाइसेंस के वो शस्त्र रखते हैं या व्यापार करते हैं तो यह दंडनीय अपराध माना जाएगा और उन्हें जेल भी हो सकती है। लेकिन वहीं अगर कोई यूरोपीय या एंग्लो इंडियन या कोई सरकारी अधिकारी कोई शस्त्र रखता है तो लाइसेंस रखना उसके लिए अनिवार्य नहीं है। कहीं ना कहीं साफ रंग भेद और भेदभाव की नीति दिख रही थी और एक बहुत बड़ा वर्ग यहां भी लॉर्ड लिटन के खिलाफ हो रहा है और उसके अंदर भी राष्ट्रवाद की भावना भर रही है। उसके बाद वो हुआ जो बना लॉर्ड लिटन का कार्यकाल को खत्म करने का एक कारण। वो था 1878 से लेकर 1880 तक दूसरा अफगान युद्ध। जानते हैं कि यह अफगान युद्ध हुआ क्यों? लॉर्ड डलहौसी के समय अंग्रेजों ने अफगानिस्तान के साथ एक संधि की 1855, जिसका नाम था पेशावर की संधि। यह उस वक्त के बादशाह दोस्त मोहम्मद खान के साथ हुआ। इस संधि की माने तो इस संधि में यह कहा गया था कि दोनों के बीच में एक अच्छी राजनीतिक संधि हो जाएगी और दोनों आपस में एक दूसरे के देश में अपने राजदूत को भेज सकते हैं, यानी रेसिडेंट को भेज सकते हैं। इसी संधि का इस्तेमाल करके लॉर्ड लिटन ने अपने एक राजदूत 1878 में अफगानिस्तान भेजा, जिनका नाम था नेविल बॉल्स चैम्बरलिन। लेकिन उस वक्त अफगानिस्तान के जो बादशाह थे वो दोस्त मोहम्मद खान के बेटे शेर अली खान थे। उन्होंने इस पेशावर की संधि को नजरअंदाज कर दिया और लॉर्ड लिटन के भेजे हुए राजदूत को अपने सरहद पे ही रोक दिया, यानी नेविल बॉन्स चैम्बरलिन को मिलने से इनकार कर दिया। और कहीं ना कहीं यही वो कारण हुआ कि दूसरा अफगान युद्ध लड़ा गया।
दूसरे अफगान युद्ध में अंग्रेजों की जीत हुई और उन्होंने एक नई संधि बनाई। उस संधि को 1879 में साइन किया गया, जिसका नाम पड़ा गंदमंगसी संधि। यह संधि शेर अली खान के बेटे के साथ हुई, जिनका नाम था मोहम्मद याकूब खान, क्योंकि शेर अली खान युद्ध हार कर तुर्कमेनिस्तान की ओर चले गए। और इसी संधि के अनुसार अब ब्रिटिश का एक राजदूत अब काबुल में बैठा दिया गया। लेकिन आगे चलकर इतिहास के पन्ने को अगर खोला जाए तो पाया जाता है कि 1879 में जो ब्रिटिश के राजदूत थे मेजर कैमनगरी, उनकी हत्या कर दी जाती है। यानी फिर नौबत आती है एक युद्ध की, फिर युद्ध होता है और इस बार ब्रिटिश साम्राज्य के ही बनाए हुए बादशाह याकूब खान को आत्मसमर्पण कराकर उनको देहरादून कैदी के रूप में भेज दिया जाता है। इतने युद्ध के बाद अंग्रेजों के हाथ कुछ नहीं आता है और धन और जान का भारी नुकसान होता है। और इस तरीके से इंग्लैंड लंदन में बैठे कंजर्वेटिव पार्टी की हार होती है और जिस प्रधानमंत्री ने लॉर्ड लिटन को यहां वॉइसरॉय बना के भेजा था वो खुद अब सरकार से गिर जाते हैं, बेंजामिन डिजराइली। लेकिन हम ये जान लें कि क्यों ऐसा हो रहा था कि ब्रिटिश जिसे इंडिया से इतना लाभ हो रहा था और अफगानिस्तान की लड़ाइयों से इतना घाटा हो रहा था, वो फिर भी क्यों अफगानिस्तान पे लड़ाई या लड़ाई की कूच करता था। तो यह बात है द ग्रेट गेम, जिसका समय काल है 1856 से लेकर 1907। ब्रिटिश को यह लगता था कि कहीं ना कहीं रशिया अफगानिस्तान को अपने हक में करके हिंदुस्तान के ऊपर चढ़ाई कर लेगा, इसलिए रशिया को हमेशा भारत से दूर रखने के लिए ब्रिटेन अफगानिस्तान को एक बफर स्टेट, यानी कह सकते हैं एक ढाल, एक सुरक्षा के रूप में एक देश बनाना चाहता था कि वो चाहता था कि रशिया को अफगानिस्तान के बॉर्डर पर ही रोका जाए। इसीलिए इतने लंबे समय काल तक उसने द ग्रेट गेम की पॉलिसी अपनाए रखी और यह कोशिश करता रहा कि रशिया कभी भी अफगानिस्तान के साथ संधि कर कर भारत पे हमला ना करे, जबकि रशिया के अगर इतिहास को देखें तो उनका यह कभी भी मंसूबा नहीं था। बात करते हैं लॉर्ड लिटन के समय काल पे, तो 1875 में उस वक्त के सबसे बड़े दूरदर्शी, समाज सेवी और आधुनिक विचार रखने वाले सर सैयद अहमद खान ने एक कॉलेज की स्थापना की जिसका नाम था मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, और आगे चलकर इसी का नाम पड़ा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी।
लॉर्ड लिटन की माने तो उन्होंने भारत के नए जनरेशन के लिए भी एक बहुत बड़ा रोड़ा खड़ा कर दिया। पहले ही सिविल सेवा परीक्षा मुश्किल थी क्योंकि उसकी अधिकतम आयु 21 वर्ष थी और यह एग्जाम लंदन में होता था। इनके समय काल पर यह भी आशा खत्म कर दी गई और इसकी अधिकतम आयु को 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी गई और बिल्कुल नामुमकिन कर दिया गया कि किसी भी भारतीय को सिविल सेवा परीक्षा में घुसने का या एग्जाम देने का अवसर मिल पाए। इसके साथ ही उन्होंने एक नई सिविल सेवा लाई जिसका नाम था 1879 में वैधानिक सिविल सेवा यानी स्टैट्यूटरी सिविल सर्विस। लेकिन ये सिविल सर्विसेज वफादार उच्च कुलीन भारतीयों को रोजगार देने के लिए किया गया था, यानी भारत के एक बहुत बड़ा तबका जिसके अंदर वो हुनर था उसे भी सिविल सेवा से वंचित कर दिया गया। आगे चलकर यही कांग्रेस बनेगी, यही नवयुवक खड़े होंगे और सिविल सेवा में मौका ना मिलने की वजह से यही कांग्रेस की वो आवाज बनेगी जो अंग्रेजों के खिलाफ खड़ी होगी। अगर हम देखें तो लॉर्ड लिटन एक साहित्यकार भी थे, वो लेखनी में बहुत आगे थे और उनका एक पेन नेम था जिससे वो उपन्यास को लिखा करते थे और वो नेम था ओवेन मेरेडिथ। ओवेन मेरेडिथ के नाम से वो लेखनी किया करते थे और उनकी कुछ रचनाओं में है the last days of Pompeii जो बना 1834 में, और लुसाइल एक छंद व्यक्त जिसमें छंद भरे हुए थे उस किताब को लिखा उन्होंने जो छपा 1860 में। लॉर्ड लिटन हमारे देश से जब गए तो देश राष्ट्रीयवाद की अग्नि में अब गोते लगा रहा था। लॉर्ड लिटन की भेदभाव की नीति, लॉर्ड लिटन की रंग भेद की नीति, इसने पूरे देश को अब जोड़ दिया था। उसी वक्त एक उदारवाद वाइसरॉय lord ripon हमारे देश में आते हैं और इनके समय काल है 1880 टू 1884। सबसे पहला जो इनके समय में काल होता है वो होता है कि अब आती है फमाइन कोड यानी अकाल कोड, जिसका आयोग गठित किया था लॉर्ड लिटन ने 1878। स्ट्रेची आयोग ने कुछ रिकमेंडेशन दिए और यह कहा कि जहां पर भी अकाल का प्रभाव 50% से ज्यादा है वहां कर इकट्ठा ना किया जाए, जहां अकाल पड़े वहां भारतीयों को काम दिया जाए सरकार के तरफ से और उन्हें कुछ पैसे दिए जाएं और इसके साथ उन्हें खाने का भी प्रबंध किया जाए और उनके मवेशियों और जानवरों को भी खाना दिया जाए। इसके साथ ही पहली बार भारत में 1881 में एक फैक्ट्री एक्ट बन के आती है, यानी मजदूरों के लिए कुछ कानून बनते हैं।
उसके बाद 1881 में भारत में पहली बार नियमित जनगणना की शुरुआत होती है। 1872 LOrd Mayo के टाइम पे जो जनगणना हुई थी वो नियमित नहीं थी, वो पहली जनगणना थी। लेकिन सवाल अगर यह है कि भारत का पहला नियमित जनगणना, तो वो lord ripon के समय में होती है 1881 में। और अब हर 10 साल में 1891 ऐसे करते हर 10 साल में अब जनगणना होती है, जैसे अभी हमारे देश में 2011 में हुई थी और आगे चलकर 2021 में होगी। और 1881 में जब जनगणना हुई तो उस वक्त हमारे देश की आबादी थी 25 करोड़ 40 लाख। उसके बाद लॉर्ड लिटन ने जितने ज्यादा भारतीयों को फंदे बनाकर हमें, हमारे सोच को, हमारे समझ को रोकने की कोशिश की थी, उन्होंने उन सारे बंधनों को खोल दिया। 1882 में जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लगा था उसे भी समाप्त कर दिया। इन्होंने आर्म्स एक्ट को भी समाप्त कर दिया। अब स्थानीय भाषाओं में समाचार पत्र को पूरी आजादी दे गई कि वो अपने बातों को व्यक्त कर सकते हैं। इसके साथ ही LOrd Mayo के टाइम पे जो वित्तीय विकेंद्रीकरण यानी फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन की बात की गई थी या डिस्ट्रीब्यूशन की बात की गई थी, इसे और प्रभावशाली बनाया गया। और 1882 में पहली बार भारत में अगर हम कहें तो डेमोक्रेटिक यानी प्रजातांत्रिक प्रणाली का एक चिंगारी दिखी, जिसका नाम है स्थानीय स्वशासन की स्थापना, जो 1882 में lord ripon लेकर आए। इसके बाद सर विलियम हंटर आयोग बनाया गया 1882 में, जो हमारे शिक्षा के सुधार के लिए एक बहुत बड़ी नींव का काम किया। और अंततः 1884 में इल्बर्ट बिल विवाद आया, जिसके कारण ही विवश होकर आखिरकार lord ripon को वॉइस रॉय के गद्दी से इस्तीफा देना पड़ा। अब बात करते हैं पहले एक्ट 1881, जो कि फैक्ट्री एक्ट के नाम पर आया। यह भारत का पहला फैक्ट्री एक्ट है। यह अधिनियम उन्हीं कारखानों पर लगा जहां 100 से ज्यादा मजदूर हैं। दूजा यह कहा गया कि जिस भी कारखाने में अगर 7 वर्ष के कम के आयु के बच्चे हैं तो अब उन्हें काम नहीं करवाया जा सकता, यानी 7 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखाने में काम नहीं दिया जाएगा। वहीं 7 से 12 वर्ष के बच्चों के आयु के लिए एक निर्धारित घंटे तय कर दिए गए कि इन्हें से इतना घंटा ही काम करवाया जाएगा। और यह अधिनियम ठीक से पालन हो इसके लिए एक इंस्पेक्टर यानी कि निरीक्षक का भी नियुक्त कर दिया गया।
आगे देखें तो 1882 में दो स्थानीय स्वशासन की स्थापना की गई lord ripon द्वारा, इसीलिए इन्हें कहा जाता है कि स्थानीय स्वशासन के ये पिता यानी कि जनक है। क्यों ला रहा था अंग्रेजी हुकूमत यह स्थानीय स्वशासन? क्योंकि 1857 का जो विद्रोह था वो कहीं ना कहीं इसलिए हुआ था कि ब्रिटिश साम्राज्य और भारतीयों के बीच में कोई प्रणाली नहीं थी। ब्रिटिश साम्राज्य भारतीयों को समझ नहीं पाए कि वो कितना ज्यादा अंग्रेजी हुकूमत से रुष्ट थे। शायद इसीलिए एक कड़ी, एक प्रणाली बनाई जा रही थी स्थानीय भाषा के लोगों को सशक्त करके, ताकि वो समय-समय से बताते रहें कि ब्रिटिश साम्राज्य से भारतीय लोग कितने ज्यादा रुष्ट हैं। लेकिन इसके पीछे कुछ अच्छे कारण भी थे। वो ये कि उद्देश्य ये भी था कि अब भारतीयों को आत्मनिर्भर बनाना है, उन्हें एक निर्वाचित लोगों के साथ बैठना है, एक निकाय बनाना है, ताकि वो खुद से समझ सकें कि राजनीतिक क्षेत्र में स्वशासन क्या होती है, किस तरीके से लोगों की प्रणाली को समझकर काम किया जाता है। और ग्रामीण क्षेत्रों में इस प्रणाली को लाने के लिए तहसील बोर्ड बनाए गए तथा नगरों में नगर पालिका गठन किया गया और इनको काम भी सौंपा गया, जैसे कि स्वच्छता, शिक्षा, पानी, चिकित्सा, ये सारे कार्य स्थानीय स्वशासन को दिया गया, यानी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को दिया गया। इन संस्थाओं में ये कोशिश की गई कि ज्यादा से ज्यादा गैर सरकारी लोग रहें और इनके आय के संसाधन को भी दिया गया। अब अगर हम बात करें कि पहली बार चुनाव की बात की जा रही थी तो कौन देता है वोट, तो इसमें ये राष्ट्रीयवाद लोग भी इससे हामी भर रहे थे कि इस चुनाव में वही लोग चुनाव करेंगे या चुनाव में भाग लेंगे जो शिक्षित हों और जो कर देते हों। और अगर हम बात करें कि उम्मीदवार कम कौन होंगे, तो केवल 5% लोग अगर शिक्षित और कर देने वाले हैं तो उम्मीदवारों की संख्या घटकर 1% की हो गई थी। लेकिन अच्छी बात है कि भारत ने पहली बार चुनाव को चखा। इन्हीं के समय काल में हम बात करते हैं श्री स्वामी दयानंद सरस्वती जी, जिनका देहांत हुआ 30 अक्टूबर 1883। श्री स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म काठियावाड़ गुजरात में हुआ था और उनका बचपन का नाम था मूल शंकर। उनके बचपन में बहुत सारे ऐसी घटनाएं घटी कि उनके विचारधारा बिल्कुल से बदल गई। उन्होंने अपने विचारधारा को समेटकर 1875 में बंबई में आर्य समाज की स्थापना की। उस आर्य समाज का यह मानना है कि मूर्ति पूजा अमान्य है। उनका कहना था कि ईश्वर एक ही है।
उन्होंने ये भी कहा कि सारा ज्ञान वेदों में ही है और इसीलिए हमें वेदों की ओर ही लौटना चाहिए, जिसे हम कहते हैं बैक टू वेदास। उन्होंने ये भी कहा कि अगर आपको जीवन का सही मूल सिद्धांत समझना है तो आप वेदों का पठन पाठन कीजिए। और उन्होंने विधवा विवाह और नारी शिक्षा को भी बल दिया। उन्होंने अपनी बातों को स्पष्ट करने के लिए बहुत सारी किताबें निकाली, जैसे कि पाखंड खंडन 1866, सत्यार्थ प्रकाश जिसको उन्होंने संस्कृत में लिखी 1874, वेद व्यास भूमिका 1876 और ऋग्वेद भाष्य 1877, ताकि आम लोग भी वेदों को समझ सके, उनसे प्रेरणा लेकर सही ज्ञान को प्राप्त कर सके। मैं इनकी मृत्यु के बारे में आपको बता दूं, ये उस वक्त राजस्थान में थे और रसोइये ने इनके खाने में शीशा यानी जहर मिलाकर दे दिया। इन्हें इस बात का ज्ञात हो गया था कि रसोइये ने इनके खाने में जहर मिला दिया। इन्होंने बहुत नम्रता से उसे कुछ पैसे निकालकर कहा और कहा कि तुम नेपाल चले जाओ, अगर मेरे अनुयायी ये जान जाएंगे कि तुमने ही मुझे जहर दिया है तो तुम्हारे जान को खतरा हो सकता है। ऐसे महान व्यक्तित्व के इंसान थे स्वामी दयानंद सरस्वती। इन्हीं के समय काल यानी कि lord ripon के समय काल पर 1882 में एक हंटर आयोग बना जिसने शिक्षा को एक नई दिशा दी। अगर हम इतिहास के पन्ने को झांके तो 1813 में एक अधिनियम आया जिसे 1 लाख रुपए भारत की शिक्षा के लिए दिया गया। 1833 में एक कानून आया और 1835 में अंग्रेजी भाषा स्कूल और कॉलेजेस में दे दी गई। और आगे चल के फिर 1854 में वो डिस्पैच आया जिसने यूनिवर्सिटी सिस्टम बनाया और 1857 में जाकर बॉम्बे बंगाल जैसे प्रेसिडेंसी में यूनिवर्सिटी बना। लेकिन हंटर आयोग का जो मुख्य कार्य यह था कि उन्होंने प्राइमरी एजुकेशन यानी उन्होंने प्राथमिक शिक्षा पर गौर किया और सरकार को कहा कि अब हमें प्राइमरी एजुकेशन पर ध्यान देना चाहिए और प्राइमरी अगर शिक्षा हम दे रहे हैं तो उन विषयों के दें जो उपयोगी हो और उनके कॉमन स्थानीय भाषाओं में ही उनको यह शिक्षा दें। इसके अलावा इन्होंने यह भी कहा कि अब ये जो प्राइमरी शिक्षा है इसका पूरा दामोदार, इसकी पूरी जिम्मेदारी स्थानीय संस्थाओं को, यानी कि आज के जमाने में कह सकते हैं म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और पंचायत को दे दी जाए, क्योंकि वो अपने स्थानीय लोगों से ज्यादा वाकिफ हैं, उनकी समझ और उनकी शिक्षा का वो ज्यादा अच्छा निर्णय ले सकते हैं। और माध्यमिक शिक्षा को मजबूत करने के लिए उन्होंने अनुदानित स्कूल बनाए। आज भी हमारे देश में सब्सिडाइज्ड यानी एडेड स्कूल हैं। अगर आपने स्कूल्स खोलने की सारी लेवल्स पूरे कर दिए हैं तो सरकार आपको अपने तरफ से कुछ पैसे देते हैं। उस समय भी माध्यमिक शिक्षा की बात की गई, अनुदानित स्कूल की बात की गई, क्योंकि ब्रिटिश साम्राज्य हर जगह स्कूल नहीं खोल सकते थे, इसलिए अगर कोई प्राइवेट व्यक्ति आकर स्कूल खोलना चाहता है तो उन्हें वो शुल्क दिया जाएगा।
इसके साथ ही माध्यमिक शिक्षा का दो खंड बनाया गया, एक साहित्यिक, यानी अगर आप आगे पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको साहित्यिक पढ़ाई की जाएगी ताकि आप विश्वविद्यालय तक पहुंच सकें। लेकिन अगर आप व्यवसाय करना चाहते हैं, अपने आप को आर्थिक रूप से खड़ा करना चाहते हैं, तो उनके लिए व्यवसाय की शिक्षा लाई गई ताकि उन बच्चों के भविष्य का निर्माण हो सके। और इन्होंने नारी शिक्षा के ऊपर भी बहुत बल दिया और उन्होंने कहा कि स्त्री शिक्षा भी हमारे देश के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। और lord ripon ने एक और काम किया भारतीय नवयुवकों के लिए कि जिस लॉर्ड लिटन ने भारतीय प्रशासनिक सेवाओं यानी इंडियन सिविल सर्विसेज की अधिकतम एज को घटाकर 18 वर्ष कर दिया था, इन्होंने फिर उस 18 वर्ष को बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया। और अब वो बिल जिसने पूरे ब्रिटिश साम्राज्य को हिलाकर रख दिया वो था 1884 का इल्बर्ट बिल। क्या था ये इल्बर्ट बिल, आइए जानते हैं। पहले ये कहा और पहले ये माना जाता था कि कोई भी यूरोपियन जज वो किसी भारतीय या यूरोपियन का मुकदमा लड़ सकता था, लेकिन किसी भी भारतीय जज को यह हक नहीं था कि वो यूरोपियन मुकदमे को सुनवाई कर सके। लेकिन इस बिल ने एक ऐसी प्रणाली ला दी कि अब भारतीय एवं यूरोपीय न्यायाधीशों की समान शक्ति हो गई। यानी यूं कह लीजिए कि भारत का न्यायाधीश अब यूरोपियन मुकदमे की भी सुनवाई का अधिकार रखते हैं। अब पहली बार ऐसा हुआ कि अंग्रेजों ने विद्रोह कर दिया और अंग्रेजों ने यह विद्रोह किया जिसको हम कहते हैं श्वेत विद्रोह। इन्होंने यह विद्रोह किया कि भारतीय जो है वो यूरोपियन मुकदमे की सुनवाई नहीं कर सकते। यह विद्रोह इतना बड़ा बन गया कि अंततः उसमें तब्दीली की गई, इस इल्बर्ट बिल में संशोधन किए गए और नया बिल 25 जनवरी को प्रस्तुत किया गया। उसमें लिखा गया कि भारत के न्यायाधीश यूरोपियन मुकदमे देख तो सकते हैं, लेकिन उनका यह देखना तभी मुमकिन होगा जब वो यूरोपियन न्यायाधीश के सहयोग से मुकदमे का निर्णय करेंगे। यानी अगर कोई यूरोपियन जज है तो उसे भारतीय न्यायाधीश से कोई सलाह नहीं करनी, लेकिन जब भारतीय न्यायाधीश अगर यूरोपियन मुकदमे देखता है तो उसे यूरोपियन न्यायाधीशों से सलाह करनी पड़ेगी। कहीं ना कहीं इस बिल की जो गरिमा थी वो अब खत्म हो गई थी और 1 मई को ये आपराधिक प्रक्रिया संहिता संशोधन अधिनियम बनकर 1884 में आया और कहीं ना कहीं यही वो कारण था कि lord ripon ने इस कार्यकाल से इस्तीफा दे दिया।
हमने देखा कि इस पूरे कार्यकाल में किस तरह LOrd Mayo की हत्या हुई, लॉर्ड लिटन की भेदभाव की नीति और lord ripon की उदारवाद नीति ने राष्ट्रवाद को एक नया दिशा और सोच दिया। हमारा अगला वीडियो का शीर्षक है लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड कर्जन और Lord Minto. Thank you for watching. आप अपने कमेंट्स हमारे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं ताकि हम आपके कमेंट्स को देखकर अकॉर्डिंगली अपने वीडियो को सुधार कर सकें। Thank you.